आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रकथन कह रहा है कि सड़कों को उचित झुकाव नहीं देने से टायरों को नुकसान पहुँचता है और कारण दिया गया है टायर व सड़क के बीच उत्पन्न घर्षण बल आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है। तो दोस्तों अगर बात करें किसी वाहन की जो वृत्ताकार पथ पर गति कर रही है तो वहाँ पर क्या होता है, वृत्ताकार पथ पर गति करने के लिए केंद्र की ओर एक बल प्रदान करना अनिवार्य हो जाता है, जो होता है अभिकेंद्रीय बल, जिसको हम किसी एक बल द्वारा रिप्लेस कर सकते हैं। मतलब कोई ऐसा बल लगाएँगे जो अभिकेंद्रीय बल यहाँ पर प्रदान करे। तो ऐसा बल वाहनों पे जो टायर रहते हैं वहाँ से घर्षण बल लगता है केंद्र की ओर, वह प्रदान करता है, ठीक है। तो एम वी की घात दो बटे आर हमको चाहिए रहता है। और घर्षण बल कितना मान निकालते हैं हम, अगर ये सतह जो है उठी हुई नहीं है तो प्रतिक्रिया बल जो होती है उसके साथ घर्षण गुणांक का गुणा होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं, ये उचित झुकाव वाली बात की गई है। अगर झुकाव वाला सतह हो गया तो उस तरीके से हम बना सकते हैं चित्र। ये सतह ले लेते हैं झुकाव वाली और यहाँ पर कोई वाहन ले लेते हैं, ठीक। तो यहाँ प्रतिक्रिया बल क्या हो जाएगी, सतह के लंबवत ऊपर की ओर, ठीक है, सतह के लंबवत ऊपर की ओर हो गई। अब इसके दो घटक होंगे, एक तो ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर होगी और एक तो होगी यहाँ पर क्षैतिजतः वृत्त के केंद्र की ओर, ठीक है। इस तरीके से बना सकते हैं। ये हो गया आर और ये हो गया उसका ऊर्ध्वाधर घटक और ये उसका क्षैतिज घटक। वैसे ही घर्षण बल सतह के समांतर कार्य करता है तो सतह के समांतर कार्य करेगा, कुछ इस दिशा पर लगेगा। इसके भी दो घटक होंगे, एक तो ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ और दूसरा क्या होगा, दूसरा होगा केंद्र की तरफ क्षैतिजतः, ठीक है। तो यहाँ पर घर्षण बल तो लग ही रहा है केंद्र की तरफ, साथ ही साथ प्रतिक्रिया बल का एक घटक भी केंद्र की तरफ लग रहा है, ठीक है। कौन कौन से घटक रहेंगे, जैसे ये जो थीटा झुकाव से झुका हुआ है तो ये कोण क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। ये कोण क्या हो जाएगा, ये भी थीटा हो जाएगा, ठीक है। त्रिकोणमिति लगाकर आप इसको भी निकाल सकते हैं। तो ये जो थीटा थीटा कोण बना रहा है ये कौन सा बल है, घर्षण बल है, ठीक है। म्यू आर ये वाला घर्षण बल, और ये क्या है, प्रतिक्रिया बल। तो प्रतिक्रिया बल का ये घटक कौन सा हो जाएगा, sine theta, R sine theta, क्योंकि ये घटक आर कॉस थीटा होगा। वैसे ही इस घर्षण बल का ये घटक कौन सा हो जाएगा, कॉस थीटा, तो म्यू आर कॉस थीटा। ये दोनों बल जो है म्यू आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा यहाँ पर अभिकेंद्रीय बल प्रदान करते हैं। और अगर मैं झुकाऊं ना तो वहां पर सिर्फ और सिर्फ घर्षण बल अभिकेंद्रीय बल प्रदान कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि सड़कों को उचित झुकाव नहीं देने से टायरों को नुकसान इसलिए पहुंचता है क्योंकि वहां पर सिर्फ और सिर्फ घर्षण बल कार्य करता है अंदर की तरफ। अगर उचित झुकाव दे दिए तो वहां प्रतिक्रिया बल भी अपना एक घटक लगाएगा केंद्र की तरफ, ठीक है। इस तरीके से हम यह कह सकते हैं कि उचित झुकाव देने से प्रतिक्रिया बल का क्षैतिज घटक भी अभिकेंद्र बल का अल्प हिस्सा प्रदान करता है, बाकी का अल्प हिस्सा जो है वह घर्षण बल का मान कम कर देता है, ठीक है। घर्षण बल बाकी के अल्प हिस्से प्रदान करता है और यह अल्प हिस्सा जो कि अभिकेंद्र बल प्रदान कर रहा है प्रतिक्रिया बल, वह घर्षण के मान से कम हो जाता है। तो इस तरीके से घर्षण बल कम लगता है दोस्तों, और कम घर्षण बल जो है वो टायरों को नुकसान होने से बचाता है, ठीक है। अगर हम उचित झुकाव दे दे तो, अगर उचित झुकाव नहीं देंगे तो टायरों को नुकसान पहुंचेगा क्योंकि वहां पर सारा का सारा घर्षण बल ही लगेगा जो कि अभिकेंद्र बल प्रदान करेगा।
अब कारण क्या दिया हुआ है? टायर तथा घर्षण के बीच, टायर तथा सड़क के बीच जो घर्षण बल उत्पन्न होगा वही आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है। तो यहाँ पर ये सही हो जाता है क्योंकि टायर तथा सड़क के बीच जो घर्षण बल है वो हमको दोनों ही दिशा पर, मतलब हम चाहे सड़क को सीधा रखें चाहे सड़क को झुका दे थोड़ा सा, वहाँ पर जो घर्षण बल है वो अभिकेंद्रीय बल अपना एक घटक कम से कम प्रदान करेगा, क्षैतिज घटक, ठीक है। तो इस तरीके से प्रकथन सही है, कारण भी सही है और स्पष्टीकरण भी देता है जो कारण है वह प्रकथन का। विकल्प ए पे क्या दिया गया है? प्रकथन कारण दोनों सही है और प्रकथन जो है वह कारण का सही स्पष्टीकरण देता है, इसलिए विकल्प क्रमांक एक हमारा सही हो जाता है। बाकी विकल्पों की ओर देखें तो यहाँ पर क्या बोला गया है? कारण प्रकथन का सही स्पष्टीकरण नहीं देता, इसलिए ये गलत है। सी में कहा है कारण गलत है तो ये भी गलत हो जाएगा। डी में कहा है कारण प्रकथन दोनों गलत है तो ये भी गलत हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।